नमस्कार दोस्तों SBI की इंटरनेट बैंकिंग को यूज़ करने के लिए user id और password का होना ज़रूरी है। अगर आप अपना user id भूल जाते हैं, password भूल जाते हैं तो उसे आप कैसे रीसेट करेंगे और कैसे रिकवर करेंगे। तो दोस्तों, इस आज की वीडियो में SBI internet banking की user id और password रिकवर करना बताऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हम लोग कंप्यूटर की स्क्रीन पर आते हैं और गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हैं और सर्च बार में SBI टाइप करते हैं। जैसे ही सर्च बार में SBI टाइप करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो हम लोग पर्सनल बैंकिंग के लॉगिन सेक्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही पर्सनल बैंकिंग के लॉगिन सेक्शन पे क्लिक करते हैं तो मेरे सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं कंटिन्यू टू लॉगिन लिखा हुआ है, तो हम लोग इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो मेरे सामने SBI का मेन होम पेज इस तरह का खुलकर आएगा। न्यू यूजर के लिए इस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है, फॉरगॉट यूज़र नेम password के लिए यहाँ क्लिक करना है। तो हमें अपना यूज़र नेम फॉरगॉट और password forgot करना, तो इस लिंक पर ओपन करेंगे तो ये मुझे नए पेज पर रिडायरेक्ट कर देगा। तो मुझे अपना यूज़र नेम फॉरगेट करना है तो फॉरगॉट यूज़र नेम पर क्लिक करेंगे। जैसे ही फॉरगॉट यूज़र नेम पर हम लोग क्लिक करते हैं और उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा जिसमें CIF number, country, mobile number जो रजिस्टर्ड है मेरा इस अकाउंट के साथ में, कैप्चा, ये सब डालकर सबमिट करेंगे। तो CIF नंबर जो होता है वो मेरी SBI की जो पासबुक होती है उस पर लिखा हुआ होता है। तो हम लोग इसको सारी डिटेल फिल कर लेंगे और सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर हमारा OTP जाएगा। OTP डालेंगे, कंफर्म बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं कि मेरा यूज़र नेम जो है सामने शो हो रहा है। तो हम लोग इसे कॉपी करके रख लेंगे या कहीं नोट डाउन कर लेंगे। तो हम लोग वापस अब बैक जाएंगे उसी होम पेज पर, क्योंकि हमारा यूज़र नेम मुझे मिल गया है। अब हम लोग password को रीसेट करेंगे तो हम लोग दोबारा से इस वाले लिंक पर क्लिक करेंगे लॉगिन password पे। जैसे क्लिक करेंगे नई विंडो ओपन होकर आएगी। लॉगिन password क्लिक करेंगे और हमारे सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा जिसमें हमारे user name, account number, country, mobile number सारी डिटेल है फिल कर लेंगे। यूज़र नेम वो डालेंगे जो हमने अभी रीसेट किया है, जो मुझे यूज़र नेम मिला है तो वो यूज़र नेम वहाँ डालेंगे, अकाउंट नंबर डालेंगे, सारी डिटेल हम लोग यहाँ पर फिल कर लेते हैं और उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं।
तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मैंने सारी डिटेल फिल कर ली है और एक बार चेक कर लेते हैं और सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। तो उस ओटीपी को हम लोग यहाँ पर एंटर करेंगे और कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे, मेरे सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा जिसमें हम लोग अपना लॉगिन पासवर्ड किस तरह से फॉरगेट करना है वो सारी चीज़ें शो हो रही हैं। जैसे मुझे using ATM card detail, using profile password, reset your login password with branch activation. पर हम लोग अपना पासवर्ड जो है using ATM card details, हम लोग एटीएम कार्ड्स के से अपनी डिटेल्स भरेंगे और अपना पासवर्ड रीसेट करेंगे तो सबमिट कर देंगे। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होकर आएगा। मेरे दो कार्ड पहले जारी हुए थे वो एक्सपायर हो चुके हैं। जो एक्टिव कार्ड है वो ऊपर शो हो रहा है, तो इस कार्ड नंबर को हम लोग सेलेक्ट करेंगे और कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन होकर आएगा जिसमें हमारा कार्ड नंबर शो हो रहा है। यहाँ पर कार्ड होल्डर नेम, पिन, जो कार्ड की वैलिडिटी है वो भरना है और कैप्चा कोड डाल करके हमें प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ पर सारी डिटेल फिल कर लेते हैं और उसके बाद में प्रोसीड बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही हम लोग प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन होकर आएगा। ये देखिए, इसमें लिखा है रेफरेंस नंबर स्टेटस सक्सेस हो रहा है और डेबिट कार्ड वैलिडेशन सक्सेस दिखा रहा है। तो हमारा पेज ऑटोमेटिक रिफ्रेश हो जाएगा और हमें मेन पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो देखिए, अब हमारे सामने न्यू लॉगिन पासवर्ड और कंफर्म न्यू लॉगिन पासवर्ड का पेज ओपन होकर आ गया है। तो हमें अपना पासवर्ड इस तरह से बनाना है, A B C D at the rate one two three four five. मतलब पहला जो लेटर है वो कैपिटल हो, अल्फ़ाबेट होने चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए, नंबर्स भी होना चाहिए। तो हम लोग पासवर्ड को एंटर कर लेते हैं और सबमिट बटन को क्लिक करते हैं। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने एक मैसेज आ जाएगा कि your login password has been reset successfully. जो मेरा पासवर्ड है वो सक्सेसफुली रीसेट हो गया है। ये देखिए मैसेज शो हो रहा है। तो अब हम लोग दोबारा से होम पेज पर जाएंगे और वहाँ पर लॉगिन आईडी और पासवर्ड एंटर करेंगे, कैप्चा कोड डाल करके हम लोग लॉगिन करेंगे। तो हमने सारी डिटेल फिल कर ली है और उसके बाद में हम पासवर्ड यहाँ एंटर करेंगे और सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमारा प्रोफाइल पासवर्ड मांग रहा है तो हम प्रोफाइल पासवर्ड डालेंगे, नहीं पता तो फॉरगेट करेंगे और नया प्रोफाइल पासवर्ड और रिटाइप न्यू प्रोफाइल पासवर्ड डाल करके सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं कि मैं, मुझे मेरे एसबीआई के होम पेज पर रिडायरेक्ट कर दिया गया है। तो यहाँ पे सारी डिटेल हमारी शो हो रही हैं। हम लोग अपना यहाँ पर बैलेंस भी चेक कर सकते हैं, अकाउंट समरी भी देख सकते हैं, सारा कुछ आप लोग देख सकते हैं। जितने एसबीआई में आपके अकाउंट ऐड हैं वो सारे आपके अकाउंट इसमें शो हो जाएंगे। यहाँ पर हमारा नाम भी शो हो रहा है और यहाँ ऊपर सेक्शन में कई सारे सेक्शन दिए हुए हैं जहाँ पर आप अपना ई स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। सारा कुछ आप लोग बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके मन में कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।